Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम COBOL से रिलेटेड एक और एग्जांपल देखेंगे जिसमें हम एक नया Data type कवर करने वाले हैं। ठीक है, इससे पहले वाले सेशन में हमने देखा कि कैसे हम Alpha Numeric वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। ठीक है, और उससे पहले हमने देखा था कि कैसे Alphabetic वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि हो सकता है आपके लास्ट सेशन में जब आपने उन वेरिएबल को डिक्लेयर करके उन Data type उन Data type के अगेंस्ट में कोई वैल्यू स्टोर की होगी तो वो आपको आउटपुट में ला के दे रहा होगा, है ना। बट वही चीज़ अगर आप किसी COBOL स्पेसिफिक कंपाइलर पे चलाओगे तो वो वहाँ पे आपको एरर देगा। ठीक है, तो इसीलिए जो भी फॉर्मेट, जो भी सिंटैक्स, जो भी स्टैंडर्ड हम यहाँ फॉलो कर रहे हैं आपको सेम फॉलो करना है। उसी की वजह से अगर उस, मतलब अगर आप वो फॉर्मेट फॉलो करोगे तो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। ठीक है, चाहे आप किसी COBOL स्पेसिफिक कंपाइलर पर रन कर रहे हो या IBMi system पे। ठीक है, तो उन दो सेशन में हमने मेनली देखा कि कैसे Alpha Numeric वेरिएबल डिक्लेयर होता है। Alpha Numeric में क्या कंडीशन थी, आप नंबर, कैरेक्टर्स भी स्टोर कर पा रहे थे, है ना। नंबर, कैरेक्टर्स और जो भी आ, हमारे स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं वो सब अपन उसमें स्टोर कर पा रहे थे। Alphabetic में हमने देखा था कि वहाँ सिर्फ अल्फ़ाबेट्स आप स्टोर कर पाओगे, स्मॉल ए से लेकर स्मॉल जी तक या कैपिटल ए से कैपिटल जी तक। बट अब क्वेश्चन आता है कि अगर हमें कोई ऐसा वेरिएबल बनाना है जिसमें सिर्फ हमें Numeric वैल्यू होल्ड करनी है, है ना, उसमें हम कैरेक्टर्स स्टोर नहीं करना चाह रहे, उसमें हम स्पेशल कैरेक्टर स्टोर नहीं करना चाह रहे, तो हम क्या करेंगे, तो हम कैसे Alpha Numeric वैल्यू को, या सॉरी Alpha Numeric नहीं, Numeric वैल्यू को कैसे स्टोर करने वाले हैं, है ना। का, काफ़ी कंडीशन हो सकती है, जैसे सपोज आपको एज से रिलेटेड कोई वेरिएबल बनाना है तो उस केस में आप Numeric वैल्यू होल्ड करोगे क्योंकि एज हमेशा Numeric नंबर ही रहने वाला है, राइट। उसी तरह से आपको यूज़र आईडी हो गया या कोई भी एक ऐसा स्पेसिफिक सिनेरियो जहाँ पे हमें सिर्फ Numeric वैल्यू होल्ड करनी है, तो उस केस में हम कैसे COBOL में वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे, ये हम इस सेशन में देखने वाले हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है, हम डायरेक्टली उसी को वॉक थ्रू करेंगे, साथ में मैं आपको उसका थ्योरेटिकल भी बता दूंगा जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि वो क्यों हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं ऑप्शन टू लेके ओपन करता हूँ। ये हमारा एक छोटा सा प्रोग्राम है जिसमें सिर्फ हमने एक Numeric Data type डिक्लेयर किया है, वेरिएबल डिक्लेयर किया है Numeric Data type के साथ में और उसको प्रिंट किया है। ठीक है, तो इसको समझते हैं कि इसमें एक्चुअल में क्या हो रहा है प्रोग्राम में। लाइन बाई लाइन समझेंगे जिससे कि अगर आप में से कुछ डायरेक्टली इस सेशन को रेफर कर रहे हैं तो उनको भी ये चीज़ क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हमने डिफाइन किया आइडेंटिफिकेशन डिवीजन। अब जिन्होंने थ्योरेटिकल सेशन देखा है उनको पता होगा कि आइडेंटिफिकेशन डिवीजन हम तब यूज़ करते हैं जब हमें प्रोग्राम के डिटेल या आइडेंटिटी रिलेटेड डिटेल शो करनी हो, है ना। तो एक तरह से आप ये कह सकते हो ये आपके प्रोग्राम का इंट्रोडक्शन पार्ट होता है, ठीक है। तो हमने आइडेंटिफिकेशन डिवीजन डाला, प्रोग्राम आईडी में डाला टेस्ट पीजीएम थ्री, ऑथर में लिख दिया Tech Sharmit. अब आप चाहो तो यहाँ पे और भी डिटेल रख सकते हो आप अपने प्रोग्राम से रिलेटेड, है ना। बट अभी के लिए हर प्रोग्राम में हम यही दो लाइन रखेंगे, जो एक प्रोग्राम आईडी को डिनोट करेगा और एक ऑथर को डिनोट करेगा। एक एग्जांपल मैंने आपको डेट भी बताया था कि कैसे डेट क्रिएटेड वाला वैल्यू भी अपन रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जहाँ पे भी आपको इस पोजीशन पे सेवन्थ पोजीशन पे एस्ट्रिक दिखेगा वो अपना कमेंट लाइन है, तो ये कमेंट लाइन है। हो सकता है आपकी कमेंट लाइन अभी वाइट कलर में शो नहीं हो रही हो, तो वो कोई एक इश्यू नहीं है, वो आप बाद में भी मैं आपको बता दूंगा कैसे होता है। बट अभी के लिए जस्ट आपको वहाँ पे एस्ट्रिक रखना है सेवन्थ पोजीशन पे, उसके बाद में आप जो भी रखोगे वो कमेंट कंसिडर होगा। तो ये हमने एक कमेंट का ब्लॉक बनाया है, है ना, ये भी एक कमेंट है और इसके अंदर लिख दिया numeric data type in COBOL, just एक इंट्रोडक्शन पर्पस के लिए। अब आता है मेन टॉपिक यहाँ से, डेटा डिवीजन। डेटा डिवीजन हम क्यों यूज करते हैं? जब भी हमारे को वेरिएबल डिक्लेयर करना है। अब इस चीज को समझने के लिए मैंने इन सबको थोड़ा सा थ्योरेटिकल में पार्ट में ब्रेक डाउन किया है, मैं आपको एक एक लाइन रीड करके बताऊंगा तो आपको इजीली ज़्यादा चीज़ समझ में आएगी, ठीक है। तो अभी यहाँ से देखते हैं, देखो पढ़ना है बस इसमें। यहाँ क्या लिखा है, this is a sample declaration of a numeric variable in COBOL, ठीक है। ये अपना सैंपल डिक्लेरेशन है, इसको ब्रेक डाउन करते हैं। पहला आता है डेटा डिवीजन। अब डेटा डिवीजन क्या होता है? This is a division in COBOL used to declare data item, ठीक है। तो ये हमने जब स्टार्टिंग में जब COBOL के पार्ट पढ़े थे, सारे डिवीजन पढ़े थे, तो उस टाइम भी हमने डिस्कस किया था कि ये तब डिक्लेयर, जब भी हमारे को वेरिएबल डिक्लेयर करने होते हैं तब, या डेटा आइटम डिक्लेयर करने होते हैं, तब हम इस डेटा डिवीजन का यूज करते हैं, ठीक है। उसी डेटा डिवीजन में आता है हमारे पास वर्किंग स्टोरेज सेक्शन। ये क्या होता है? This section is used to declare variable that are used within the program. तो डेटा डिवीजन में वर्किंग स्टोरेज सेक्शन होता है, उस वर्किंग स्टोरेज सेक्शन के अंदर हम उन वेरिएबल्स को डिक्लेयर करते हैं जो हम प्रोग्राम में यूज करने वाले हैं, है ना। अभी तो हमने जैसे सिर्फ एक कस्टमर यूजर आईडी डिक्लेयर किया हुआ है, हो सकता है आपके पास और भी रिक्वायरमेंट हो, तो आप यहाँ पे इसी वर्किंग स्टोरेज सेक्शन के अंदर और भी वेरिएबल डिक्लेयर कर सकते हो, ठीक है। अब इस लाइन को ब्रेक डाउन करके समझते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। जीरो वन कस्टमर आईडी का मीनिंग क्या हो गया? This declares a variable named customer ID. तो हमारा वेरिएबल का नेम क्या हो गया? Customer ID. The zero one indicates that this is the higher level of data hierarchy in COBOL, ठीक है। तो जीरो वन क्या कर रहा है? लेवल नंबर। अगर आप लोगों ने देखा हो वो वाला सेशन, तो वहाँ पे हमने इसको पूरा डिटेल में देखा था कि लेवल नंबर क्या करता है, हाईएस्ट लेवल दिखा रहा है, यहाँ पे डिनोट कर रहा है। फिर हम लिखते हैं Picture क्लॉज। Picture क्लॉज में हमने लिखा हुआ है नाइन फोर, आई थिंक मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, आपको इजीली रीड होगा। हाँ, तो Picture क्लॉज में क्या लिखा है? नाइन फोर। नाइन फोर क्या डिनोट कर रहा है? This clause specifies the picture format of the data item. Pic stands for picture.
And nine four indicates a numeric field with a length of four digit. ठीक है, तो नाइन फोर नाइन क्या डिनोट कर रहा है, Numeric वैल्यू को, और फोर क्या डिनोट कर रहा है, उसकी Length को। ठीक है, फिर आता है वैल्यू 44 जो एक ऑप्शनल होता है हमेशा। तो ये क्या है, this specifies initial value for the customer ID variable, in this case the initial value is 44। So ठीक है, ये 44 है। अब ये क्या होगा, समरी में क्या होगा, this declaration creates a numeric variable customer ID with the length 4 digit and initialize it with the value 44। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल सा एक थ्योरेटिकल आपको मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया इस चीज़ का। अब अपन एक बार वापस से प्रोग्राम पे चलते हैं और वहाँ पे देख लेते हैं फिर से। तो डेटा डिवीजन आपको क्लियर हो गया कि जहाँ पे भी आपको डेटा आइटम डिक्लेयर करने होते हैं वहाँ अपन ये डेटा डिवीजन रखते हैं। फिर आता है working storage section. Working storage section में हम क्या करते हैं, हम उन वैल्यूज़ को, उन वेरिएबल्स को रखते हैं जो हमें प्रोग्राम में यूज़ करने हैं। तो इन शॉर्ट आप कह सकते हो कि जितने भी प्रोग्राम वेरिएबल डिक्लेरेशन होंगे वो आपके वर्किंग स्टोरेज सेक्शन के अंदर होंगे। अब यहाँ पे अगर आप इन वेरिएबल को अच्छे से देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, आ, हमने देखा था कि वेरिएबल को फोर पार्ट में डिवाइड करते हैं, है ना। फर्स्ट पार्ट क्या होता है, लेवल नंबर। तो यहाँ पे लेवल नंबर जीरो वन है जो हायर उसका प्रायोरिटी दिखा रहा है, है ना, हायर लेवल हायरार्की में। फिर आता है हमारे पास डेटा नेम। डेटा नेम में हमने वेरिएबल का नेम सेट किया है जो है हमारे पास कस्टमर यूजर आईडी। तो ये हो गया अपना लेवल नंबर। उसके बाद में ये वाला पोर्शन हो गया अपना डेटा नेम। फिर आता है Picture Clause, ये वाला एरिया है Picture Clause. Picture Clause में क्या हो गया, नाइन हो गया अपनी Numeric वैल्यू, फोर हो गई डिजिट। फिर हमारे पास आता है Value Clause. Value Clause में क्या हो गया, फोर्टी फोर। फोर्टी फोर क्या है, अपनी एक इनिशियलाइज वैल्यू है। जिन्हें आरपीजी का नॉलेज है उनको पता होगा वहाँ पे हम I N Z keyword use करते थे वैल्यूज को इनिशियलाइज करने के लिए। तो उसी तरह से यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, Value Clause. अब ये ऑप्शनल है, अगर आपको कोई वैल्यू सेट करनी है तो आप रखोगे Value Clause, अदरवाइज आप Value Clause हटा भी सकते हो। तो ये टोटली डिपेंड होता है आपके सिचुएशन पे कि आपको Value Clause यूज़ करना या नहीं करना। बट बाकी दो चीज़ें, तीनों चीज़ आपको वहाँ पे मेंशन करनी होगी। ठीक है, तो इस पूरे, अब इन शॉर्ट अगर आप इस लाइन को देखो तो ये ये लाइन क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि एक कस्टमर यूजर आईडी नेम से वेरिएबल बनाना है जो Numeric टाइप का होगा, होल्ड करेगा फोर डिजिट और उसकी इनिशियलाइज्ड वैल्यू होगी फोर्टी फोर। ठीक है, उसके बाद में अपने पास आता है प्रोसीजर डिवीजन। प्रोसीजर डिवीजन में हम जो मेन लॉजिकल पार्ट रहेगा वो रखेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो कि डिस्प्ले कस्टमर आईडी, तो डिस्प्ले कमांड से हम क्या कर रहे हैं, कस्टमर यूजर आईडी को प्रिंट कर रहे हैं। ठीक है, हर लाइन के बाद में आप ये डॉट लगाते हो और फिर स्टॉप रन कर रहे हैं। स्टॉप रन का मीनिंग क्या हो गया कि यहाँ पे बस हमें प्रोग्राम को एंड करना है।
अब यहाँ पे इसको प्रोग्राम तो रेडी है, इसको जस्ट एक बार कंपाइल करके देखते हैं क्या आउटपुट ला रहे हैं। कंपाइल हो गया, कॉल किया तो आपको यहाँ पे वैल्यू वैल्यू <clears throat> प्रिंट हो रही है डबल ज़ीरो डबल फोर। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारी जो मैक्सिमम वैल्यू हमने सेट की थी उस वेरिएबल के लिए पिक नाइन फोर है ना, तो पिक्चर क्लॉज में हमने सेट किया था फोर, तो फोर था इसलिए वो इनिशियल टू डिजिट को ज़ीरो कंसिडर कर रहा है, क्योंकि आपने दो ही डिजिट उसमें प्रोवाइड किए। सिमिलरली अगर आप दो डिजिट और प्रोवाइड कर दोगे, वही वाली मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे अगर हम फोर डिजिट है हमारे पास तो यहाँ पे लिख देते हैं वन टू थ्री फोर, इसको रिमूव करेंगे वन टू थ्री फोर। अब अगर इसको कंपाइल करेंगे तो आउटपुट आएगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब कुछ लोगों को कन्फ्यूजन क्या हो जाता है, जैसे अभी अगर इसी जगह पे मैं डेसिमल वैल्यू रख, हमने तो खाली Numeric वैल्यू बनाया है ना, ये डेसिमल नहीं है, बट अगर मैं इसको कंपाइल करूंगा तो देखते हैं आउटपुट क्या आएगा। देखो ये कुछ रॉन्ग आउटपुट ला रहा है। तो अभी क्या है, यहाँ पे अपने को ये कंपाइल करने दे रहा है, बट एक्चुअल में जब आप इसको किसी COBOL स्पेसिफिक पे यूज़ करने जाओगे तो वहाँ पे ये आपको इस तरह से रन भी नहीं करने देगा, वो आपको यहीं पे एरर देगा कि this value is not suppose to pass here, ठीक है। और अभी ये कुछ भी ऐसी गार्बेज वैल्यू पिक करके ला रहा है, तो हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी आप Numeric वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हो तो वहाँ पे आपको आउटपुट जो भी वैल्यू स्टोर करनी है वो भी Numeric ही होनी चाहिए। डेसिमल वैल्यू के लिए अलग वेरिएबल होते हैं, वो अपन देखेंगे नेक्स्ट सेशन में, बट अभी के लिए सिर्फ इतना हमें ध्यान रखना है कि जब भी हम Numeric वैल्यू या Numeric Data Type या वेरिएबल स्टोर डिक्लेयर कर रहे हैं तो वहाँ पे हमें वही वैल्यू स्टोर करनी है। ये सब केसेस में रहेगा। Alphabetic में भी आप आ, सिर्फ अल्फ़ाबेट्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन रखोगे, Alphanumeric में सिर्फ आप कैरेक्टर, नंबर और सिंबल रखोगे, ठीक है। तो हाँ, इस सेशन के लिए इतना ही था। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.